So hello guys and welcome to my new vlog I hope you guys are doing well तो भाई करीब दो साल हो गए जब से कोई व्लॉग नहीं आया तो फाइनली डिसाइड करते कि नहीं भाई, अब टाइम सही है, अब व्लॉग बना सकते हैं। तो पहले क्या दिक्कत होती थी कि भाई मैं जब व्लॉग बनाता था, मैं काफ़ी सिनेमैटिक ये सब ये सब इक्विपमेंट वगैरह के साथ बनाता तो काफ़ी टाइम लग जाता था, लेकिन अब वो सब नहीं करना। रॉ फुटेज डालनी है तो कोई दिक्कत नहीं होगी। व्लॉगिंग करने में आसान होगी, व्लॉगिंग ये वीडियो एडिट करने में आसान होगी और वीडियो अपलोड करने में आसान होगी। तो उसी की वजह से मैं काफ़ी व्लॉग डाल सकता हूँ। तो अब ये डिसाइड किया कि भाई रॉ वीडियोज़ हर हफ़्ते में कम से कम तीन चार वीडियोज़, पाँच वीडियोज़ अगर हो सके, जितनी ज़्यादा हो सके उतनी डाल सकूँ। अगर डेली बेसिस पे हो सकी तो डेली बेसिस पे, क्योंकि काम भी करना है भाई। तो करीब एक साल हो गया मेरे को यहाँ आए हुए, यूके में हूँ मैं अभी। तो अभी जिस जगह मैं हूँ वो है Preston, मेरी यूनिवर्सिटी है यूक्लैन। तो एक साल हो गया। तो अभी मेरा जो सेकंड ईयर है उसमें मेरा वर्क प्लेसमेंट है, तो शायद मैं मूव करूँ। तो अभी थोड़ा प्रोसेस चल रहा है पेपर वर्क वगैरह, तो शायद मैं मूव करूँ। तो कोशिश करेंगे भाई व्लॉग हर दिन डाल सके। तो सारी गाइस कि मैं व्लॉग नहीं डाल पाया इतने टाइम से, क्योंकि मेरा यार काम के साथ फिर उसके बाद डॉक्यूमेंटेशन और फिर यहाँ आने के लिए वो आइल्स देना था, काफ़ी डॉक्यूमेंटेशन करनी पड़ती है, वो सब ये सब बैंक वैंक का ये सब करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो भाई वो करने में टाइम लग गया, नौकरी कर रहा था, उनके साथ टाइम पास कर रहा था, तो वो सब तो हो गया भाई। अब हम यहाँ पहुँचे हुए साल हो गया। तो भाई इस व्लॉग में मैं आपको दिखा रहा हूँ अपना हाउस टूर, अपना रूम टूर, वो सब दे दूँगा कि भाई क्या रहते हैं हम, क्या करते हैं यहाँ पे, तो सब कुछ। तो भाई ऐसे वीडियो देखते रहना और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि और वीडियोस डाल सकूँ, हर दिन डाल सकूँ आप लोगों के लिए। Thank you guys. तो भाई ये है मेरा कमरा, ये मेरा डबल बेड लगा हुआ है यहाँ पे। ये डबल बेड है, बुरी हालत है बेड की भाई, जंगलियों की तरह रहता हूँ मैं। तो ये साइड में एक दिया हुआ है जहाँ पे ड्रॉर वगैरह है सारा कुछ। एक साइड में साइड टेबल है, यहाँ पे मैं हूँ, यहाँ पे एक वार्डरोब, वहाँ पे दो वार्डरोब, एक चेयर है। और ये टेबल था पढ़ाई के लिए, पर मैं पढ़ाई ज़्यादा करता नहीं भाई, इतना इंटेलिजेंट हूँ नहीं मैं। तो भाई मैं बेड पे बैठ के कर देता हूँ, वो लैपटॉप पड़ा हुआ है, लैपटॉप के साथ थोड़ा खेल लिया तो टाइम पास हो जाता है, वही पढ़ाई। तो मतलब हो गया। ये रूम है, तो ये टीवी जो है ये रूम के साथ नहीं था, ये रूम में ये टीवी मैंने खुद लिया है। तो जब मैंने टीवी लिया, सेकंड हैंड लिया मार्केट प्लेस से, यहाँ पे facebook से, तो जो टीवी मेरे को पड़ा था वो पड़ा था नाइन्टी पाउंड्स। तो यहाँ का एक पाउंड जो है वो है करीब कोई एक सौ पाँच रुपये, लेकिन अगर आप कैलकुलेट करो तो सौ के हिसाब से करो तो ईजी हो जाता है, जो मैं करता हूँ। तो सौ नौ पाउंड, नाइन्टी पाउंड का मेरे को टीवी पड़ा, जो कि है नौ हज़ार इंडियन रुपीज़। और उसके साथ मगर मेरे को ये अमेज़ोन की फायर स्टिक लगानी पड़ी, क्योंकि उसके बिना ये टीवी चलता नहीं है। स्मार्ट टीवी है मगर तो भी चलता नहीं है। ये थर्टी फाइव पाउंड की पड़ी। तो करीब तेरह हज़ार कह सकते हैं, तेरह हज़ार के करीब मेरे को ये टीवी पड़ा हुआ है। तो भाई बिल्कुल सस्ता है, इलेक्ट्रॉनिक यहाँ काफ़ी सस्ता है, इलेक्ट्रॉनिक इतना सही नहीं है। और ये जो मेरा रूम है काफ़ी स्पेशियस, काफ़ी बड़ा compare to other rooms in the house, बहुत तगड़ा रूम है ये और काफ़ी बड़ा रूम है। खाली ये है मैंने कमरे की हालत बुरी करके रखी हुई है। तो ये जो रूम है इसका रेंट जो है वो है थ्री फिफ्टी, जो कि बनता है इंडिया का थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, जो कि नॉट बैड एट ऑल. क्योंकि यहाँ पे जो लड़के रहते हैं बाकी कमरों में या कुछ तीन सौ देते हैं या तो कोई कोई शेयरिंग में रहते हैं। जो मेरा रूम है सिंगल है, क्योंकि शेयरिंग करना काफ़ी दिक्कत हो जाता है, काम के बाद आओ, यूनिवर्सिटी के बाद आओ, फिर किसी की सरदर्दी सुनाओ, वो भाई झेला नहीं जाता इतना। तो हाँ, मेरा जो रेंट है वो thirty five thousand Indian rupees, यहाँ का थ्री फिफ्टी, क्योंकि यहाँ का रेट जो है एक्सचेंज रेट काफ़ी ज़्यादा है, तो उस वजह से यहाँ महंगाई भी वैसी है। तो ठीक है भाई, एकदम मस्त कमरा है, बड़ा रूम है, स्पेशियस रूम है, डबल बेड लगा हुआ है, सब कुछ है कमरे में जो चाहिए। और ये घर बहुत ठीक ठाक है, मतलब काफ़ी हद तक मैंने घर देखे जहाँ पे भाई दोस्तों के घर गया हूँ जहाँ पे बुरी हालत में वो रहते हैं भाई, किचन एकदम बुरा। यहाँ का जो मेरा ओनर है भाई वो पूरे दिन सफाई करता है, लोंडा है कोई छब्बीस साल सत्ताईस साल का लोंडा है, तो भाई सफाई करता रहता है, खुद करता है बेचारा, बोलता भी नहीं किसी को कि सफाई करो, खुद लगा रहता है सफाई करने में। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, दूसरों को नहीं बोलता। नहीं तो यहाँ पे भाई ऐसे ऐसे लोग हैं कि गलती कर दी और भाई बोल देंगे कि भाई फ़ाइन पचास पाउंड फ़ाइन, भाई तूने ये दाल गिरा दी, तूने ये कर दिया, पचास पाउंड फ़ाइन, सौ पाउंड फ़ाइन। तो भाई ये जो मेरा यहाँ का ओनर है उसके साथ इतनी सरदर्दी नहीं है, काफ़ी अच्छा लड़का है, सत्ताईस साल का है, तो मतलब मेरी एज के करीब ही है, तो ठीक है, मस्त है। तो मैं भी आपको तुमको पूरा हाउस दिखाता हूँ कि घर कैसा है, घर में कितने रूम है, क्या है, पूरा हाउस टूर देता हूँ। भाई ये रहा मेरा रूम, इस रूम से बाहर निकलेंगे तो यहाँ थोड़ा कचरा पड़ा है। ये एक रूम है जहाँ पे इस ओनर का भाई रहता है, ये दूसरा रूम है यहाँ पे भी रहता है, तो ये रहता है यहाँ पे दूसरा लोंडा। तो ये रूम है, ये काफ़ी छोटा है कंपेयर टू मेरे रूम। भाई ये तो क्या लग रहा है, ये भाई अपना बैठा हुआ है, एंजॉय कर रहा हुआ है, पंजाबी लड़का है। तो ये हालत है लौंडे की, ये रहे इसके गंदे बर्तन, शर्माता है काफ़ी लड़का है। वो शर्मा रहा है, शर्माता है लड़का यार ये। चलो इसको डिस्टर्ब नहीं करते, इसको बिस्किट खाने देते हैं इसका। तो ये है दूसरा रूम। तो इसके बाद चलते हैं, दिखाते हैं आपको। वो है अपना एक और रूम, मगर वो काफ़ी छोटा है। तो ये रहा हमारा टॉयलेट, यहाँ की सबसे बेस्ट चीज़ इस घर के, जो हर जगह नहीं मिलती है, वो रहा जेट स्प्रे। तो ये अपना प्यार है, इसी से सब चल रहा है। छोटा सा टॉयलेट है, तो इसकी वजह से काफ़ी काम निकलता है अपना, क्योंकि टिश्यू पेपर भाई अपने लिए नहीं बना है। ये देखो भाई लाइट कैसी वाली है यार, हाँ मस्त एकदम। इसके बाद चलेंगे हम नीचे।
तो ये जो है, ये है हमारा डाइनिंग एरिया। यहाँ पे हम बैठते हैं, यहाँ पे सब लौंडे करके, क्योंकि सब लड़के रहते कोई लड़की लड़की नहीं है तो सर दर्दी है अपने साथ। यहाँ कुछ नहीं है। लड़के लड़के रहते नंगे घूमते फिरते हैं यहाँ पे। तो ये रहा डाइनिंग एरिया पूरा। यहाँ बैठते हैं, वो हमारा ड्रायर है, उसमें कपड़े सूखते हैं खाली। आयरन बोर्ड रहा कोने में। घर में सब कुछ है भाई, जो चाहिए होता है इंसान को, यहाँ पे सब कुछ है। तो ये रहा अपना किचन। किचन ठीक ठाक है, इतना ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और छोटा भी नहीं है तो ठीक है। तो अपने पास यहाँ सारी चीज़ें हैं। ये है ये है, एयर फ्रायर हो गया, राइस कुकर हो गया, माइक्रोवेव हो गया, फ्रिज हो गया, जो चीज़ें चाहिए सब। ये देखो, ये है बर्तनों की हालत यहाँ लोगों की, क्योंकि यहाँ चार लोग रहते हैं, तीन चार लोग रहते हैं, चार हाँ करीब कुछ चार या पाँच लोग रहते हैं तो काफ़ी बर्तन है, भरे पड़े हैं। तो भाई ये देखो एक चीज़, लेकिन यहाँ पे हमारा जो है वो सारा डाइनिंग एरिया सब कुछ है, यहाँ पे किचन है। और किचन के साथ भाई इन्होंने यहाँ पे दिया है वॉशरूम। क्यों भाई? क्यों भाई? जकूजी दी है, मस्त है, लेट के ना हो भाई, खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है, लेट के ना हो भाई, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत पैसा देते हैं इनको। तो ये रहा मैं। हाँ तो भाई क्लीन एंड क्लियर। हाँ तो भाई ये रहा वॉशरूम। यहाँ पे थोड़ी दिक्कत है, यहाँ पे तुम्हें ये यूज़ करना पड़ेगा, लेकिन हम ऊपर वाला टॉयलेट यूज़ करते हैं, नहाने के लिए बस जकूजी में बैठते हैं। मस्त है एकदम। हाँ तो भाई ये ऑलमोस्ट हमारा घर है। इसके सिवा अपने पास जो है वो है पीछे, यहाँ पे पीछे जो है वो है थोड़ा सा एरिया जहाँ पे हम बैठते हैं कभी कभार, ना के बराबर ही, अगर कभी जाना हुआ तो बाहर जाते हैं, क्योंकि यहाँ से पीछे से एक गेट जाता है जहाँ से हम बाहर भी निकल सकते हैं। तो ये भी आपको मैं दिखाई लेता हूँ। तो भाई ये रहा इसका लॉक। तो ये रहा एरिया। तो ये थोड़ा सा छोटा सा बैकयार्ड है, यहाँ बैठो चिल करो अगर करना है। टेबल लगाया हुआ है, टेबल क्या लगाया, डब्बा लगा है, इस पर बैठते हैं। तो ये है पीछे वाला एरिया, यहाँ से पीछे गेट है बाहर निकलने का भी, अगर निकलना किसी बार साइकिल बाइक को यहाँ रख सकते हैं और यहाँ से पीछे से निकल सकते हैं। तो भाई ये रहा, ये रहा आसमान, ये है यहाँ के बाकी घर। भाई यहाँ पता नहीं सीमेंट क्यों नहीं करते भाई, सीमेंट पेंट वगैरह कोई नहीं करता घरों को, या ऐसे ही नकली घर है भाई। ये देखो ये हालत है बाहर से घर की। और ये वाला है मेरा रूम। तो चलते हैं वापस अंदर।
हाँ तो भाई ये था मेरा हाउस टूर ये घर है जहाँ मैं रहता हूँ। फ़िलहाल तो लग रहा है जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ अभी चीज़ें जा रही है, चीज़ें चल रही है। तो ज़्यादा देर तो नहीं, कोई पंद्रह बीस दिन शायद मैं और रहूँ यहाँ, फिर यहाँ से दूसरी जगह मूव कर रहा हूँ, वो आपको दिखा देंगे जब मैं मूव कर लूँगा। तो फ़िलहाल के लिए ये था मेरा घर, एकदम मस्त घर जहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं, एकदम साफ़ सुथरा घर। तो जो यहाँ का ओनर है वो basically born and brought up यहाँ का है बट उसके जो घर वाले हैं सारे बांग्लादेश के हैं। तो उसका रूम ये वाला रूम है उसका, मेरे पीछे ये वाला रूम है उसका। और ये रहा बाकी, दिखाता हूँ आपको। और बाकी ये रहा, ये मेन डोर है यहाँ से बाहर जाने का। यहाँ पे अपना भाई लग रहा है शादी है, इतने जूते चप्पल है यहाँ पड़े। ये रहा मैं यहाँ पे बैठ के मैं बस Insta के लिए फ़ोटो खींचता रहता हूँ, क्योंकि काम धंधा तो ज़्यादा है नहीं, बहुत बहुत वेला हूँ भाई मैं, बहुत टाइम होता है। तो यहीं से अंदर जाके अपना घर स्टार्ट हो जाता है, एकदम मस्त। हाँ तो भाई करीब एक साल हो गया इस घर में, अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई। ओनर बहुत चिल है, काफ़ी चिल है, क्योंकि लोंडा है हमारी तरह छब्बीस सत्ताईस साल का, मैं छब्बीस का नहीं हूँ भाई, लेकिन हाँ छब्बीस सत्ताईस का है तो ठीक है, बंदा खुद सफाई करता है, किसी को नहीं बोलता है कुछ करने के लिए कि भाई तुम सफाई कर लो, ये कर लो, वो कर लो, वो सब नहीं बोलता है। सब लड़के अपना काम करके अपना निकल जाते हैं, सफाई करके अपना अपना किचन किसी ने यूज़ किया, किचन साफ़ किया और निकल गए, तो वो कोई तकलीफ़ नहीं है। ओनर के साथ कोई तकलीफ़ नहीं है। यहाँ कहीं और अगर आप जाओगे, यहाँ ओनर कुत्ते बना के रखते हैं, जो कि मैंने अभी तक सुना हुआ है। अगर आप खुद का हाउस लेते हो तो हाँ कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर खुद का पूरा हाउस रेंट पे लेते हो जहाँ ओनर नहीं है तो इतनी तकलीफ़ नहीं है। लेकिन किसी ओनर के साथ अगर आप रह रहे हो घर में ही, तो भाई हर चीज़ पे आपका यहाँ पे लड़ाई होगी, हर चीज़ पे सरदर्दी होगी। तो मेरा वाला तो बहुत चिल है, एक साल हो गया रहे हुए, कोई दिक्कत नहीं भाई, एकदम मस्त बंदा। पाकिस्तान वो है, वो तो पाकिस्तानी नहीं बांग्लादेशी है, लेकिन बढ़िया बंदा है। तो काफ़ी हेल्प उसने भी की। जब मैं यहाँ स्टार्टिंग में आया था तो जॉब वगैरह में काफ़ी दिक्कत हो रही थी, क्योंकि जिस टाइम मैं आया था तो मैं काफ़ी लेट आया, मैं टेंथ सितंबर आया था लास्ट ईयर, तो तो मेरे से पहले काफ़ी बच्चे आ गए थे। और ये छोटा सा टाउन है, इतना बड़ा भी टाउन नहीं है यहाँ पे, तो जॉब्स जॉब्स जो है बहुत बहुत लिमिटेड है, काफ़ी लिमिटेड है। तो सब लोग आ गए थे, स्टूडेंट्स पार्ट टाइम जॉब्स ले ली थी। तो जब मैं आया तो स्टार्टिंग का एक मंथ तो मैं बस जॉब ढूंढने में लगा हुआ था। हाउस तो मैंने घर से ही करके आ गया था, ऑनलाइन ही इसका देख लिया था ऐड, तो वहाँ से इसको मैंने डिपॉजिट वगैरह भेज के मैंने बुकिंग कर ली थी घर की। तो घर में कोई तकलीफ़ नहीं हुई, लेकिन जॉब ढूंढने में काफ़ी तकलीफ़ हुई एक मंथ। मगर एक मंथ के बाद सारा सॉर्टेड हो गया, तो उसके बाद मेरी जॉब लग गई। पार्ट टाइम जो जॉब मैं कर रहा था तो पार्ट टाइम जॉब लग गई, यूनिवर्सिटी चलने लग गई, तो असाइनमेंट्स के साथ, रिपोर्ट्स के साथ सब सही हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अभी ऑलमोस्ट भाई, अभी तक भाई तुम्हारा सब पूरा पास है, कोई फेल नहीं हुआ।
होपफुली आगे भी फेल नहीं होगा, कोई तकलीफ़ नहीं है। तो ऑलमोस्ट पढ़ाई तो ख़त्म हो गई है भाई। अब बस वर्क प्लेसमेंट है और डेजर्टेशन मेरा चल रहा है। यहाँ की पढ़ाई बिल्कुल अलग है कंपेयर टू इंडिया यहाँ पे तो एग्ज़ाम्स होते ही नहीं है ऑलमोस्ट एक एग्ज़ाम होगा पूरे साल में बस। और बाकी जो है वो हर हर पंद्रह दिन, बीस दिन के बाद एक रिपोर्ट असाइनमेंट ये सब प्रेजेंटेशन वगैरह रहती है। तो वो काफ़ी सरदर्दी है, लेकिन चल जाता है। कंपेयर टू इंडिया पढ़ाई बहुत आसान है यहाँ, काफ़ी आसान। इंडिया में तो भाई बड़ा मुश्किल है पास होना। यहाँ तो भाई जना खना पास हो जाता है यार, कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई इसी के साथ करते हैं आज का vlog end I hope you guys like this video and please do subscribe to the channel तो मैं कोशिश करूँगा कि जितना हो सके उतने वीडियो बना सकूँ, आपको दिखा सकूँ यूके की लाइफ मैं क्या कर रहा हूँ यूके में क्या चल रहा है, सारी चीज़ें जितना हो सके मैं आपको दिखा सक, दिखाने की कोशिश करूँगा। और देखते हैं कितनी वीडियोस बनती है पर डे पे। पर वीक तीन चार तो कोशिश करूँगा, तीन तो मिनिमम कोशिश करूँगा, लेकिन कोई भरोसा नहीं है क्योंकि काम भी है और अभी मैं फुल टाइम पे जा रहा हूँ तो पता नहीं कितनी वीडियोस बन सकती है। लेकिन कोशिश करेंगे जितनी ज़्यादा हो सके उतनी वीडियो बनाऊँ, उतना आप लोगों को दिखाऊँ कि यहाँ क्या चल रहा है। So don't forget to like share and subscribe and subscribe please subscribe.